Hello friends, Madhumitar little kitchen में वेलकम. मैं हूँ मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ ताज़े हरे फ्रेश मेथी से बना हुआ बहुत बढ़िया सा टेस्टी क्रिस्पी बिस्किट का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग मेथी से बनाते हैं पराठा, लेकिन इस तरीके का बिस्किट सच मानिए बहुत ही टेस्टी भी बनेगा, क्रिस्पी भी है और स्टोर करके रख भी सकते हैं। ठंडी के मौसम में बहुत बढ़िया सा फ्रेश ताज़े हरे मेथी मिलता है। पराठा खाते खाते बोर हो जाता है तो इस तरीके का रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई कर सकते हैं। बच्चे के टिफ़िन के लिए ऐसा फिर चाय के साथ खाने के लिए ये बढ़िया सा बिस्किट बहुत आसानी से बना सकते हैं। खास तरीके से बनाएंगे ताकि बिस्किट का अंदर का टेक्सचर भी परफेक्ट होगा और बहुत बढ़िया सा क्रिस्पी भी बनेगा। चलिए फिर शुरू करते हैं बढ़िया सा रेसिपी। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे हंड्रेड ग्राम जैसा ताज़ी फ्रेश मेथी लिया। मेथी का जो बड़ा वाला डंडा वो हटा लिया। अभी इस मेथी को मैंने इस तरीके का काट लिया। बहुत ही बारीक काटना है। तो देखिए, डंडी बहुत बड़ा बड़ा नहीं लेना है। आप आटा नीड करते हैं तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप ले रही हूँ मैदा। एक ही साथ में मैंने डालूंगी आधा कप जैसा सूजी। सूजी में परफेक्ट टेक्सचर आएगा, बिस्किट में तो सूजी ज़रूर डालना। एक ही साथ में एक कप बारीक काटा हुआ फ्रेश हरे ताज़ी मेथी डाल दिया। साथ में डाल देंगे थोड़ा सा नमक और डालूंगी एक चम्मच देसी घी। अभी एक चम्मच घी डालना है। एक ही साथ में मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा सफ़ेद तिल। घी का क्वांटिटी आप ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने लास्ट में डालूंगी बहुत बढ़िया सा एक सीक्रेट चीज़, ताकि बिस्किट का टेस्ट भी बढ़िया सा आएगा, फ्लेवर भी परफेक्ट आएगा और क्रिस्पी भी बनेगा। तो एक चम्मच से ज़्यादा घी डालने का ज़रूरत नहीं है और ऑयल की जगह घी डालना है ताकि बिस्किट बहुत बढ़िया सा बनेगा। अभी सूखा इंग्रेडिएंट्स को पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद डालेंगे पानी। तो पहले बढ़िया सा मेथी वगैरह डाल के इसको मिलाना है। ये प्रोसेस अगर फॉलो करेंगे तो बिस्किट बढ़िया सा क्रिस्पी बनेगा। तो इसको कम से कम दो मिनट तक अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया। अब डालती हूँ पानी। ये जो डो लगाएंगे थोड़ा सा टाइट करना है। अगर गीला डो बन जाएगा तो क्रिस्पी भी नहीं बनेगा और लाटने की भी दिक्कत आएगा, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइट डो बनाना है। ऐसे तो टाइट बनेगा क्योंकि मैदा के साथ इसमें सूजी मिला हुआ है। तो दिखाती हूँ मैं किस तरीके का डो बनाना है। तो देखिए बहुत बढ़िया सा अच्छा टाइट वाला डो बनाना है, तो भी क्रिस्पी बिस्किट बनेगा। आप इसके साथ मिलाऊंगी खास सीक्रेट चीज़ ताकि बिस्किट का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो इसके साथ मैंने अभी मिला रही हूँ देखिए थोड़ा सा बटर। बटर ज़रूर डालना, इसमें बिस्किट का जो टेस्ट आएगा बहुत ही बढ़िया सा आएगा। तो एक चम्मच जैसा बटर, ज़्यादा क्वांटिटी ज़रूरत नहीं क्योंकि मैदा जिस क्वांटिटी मैंने यूज़ किया उसी हिसाब से एक टेबलस्पून जैसा बटर ज़रूर डालना।
अब इस बटर डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी देर तक तो आटा को भी नीड कर लेते हैं ताकि इसका जो बाइंडिंग है वो परफेक्ट हो जाएगा। अगर बटर नहीं डालेंगे तो घी का क्वांटिटी और थोड़ा सा ज़्यादा करना है, यानी दो चम्मच जैसा घी डालना है तो भी परफेक्ट क्रिस्पी बिस्किट बनेगा। तो कोशिश कीजिए थोड़ा सा ये बटर डालने का, तो बहुत बढ़िया सा टेस्ट आएगा। तो बटर डालने के बाद और भी दो मिनट तक अच्छी तरह से देखिए डो को नीड कर लिया। अब इसको ढक के कम से कम पाँच मिनट तक रख देती हूँ ताकि सूजी है सूजी बढ़िया सा सेट हो जाएगा। ज़्यादा देर तक रखने का ज़रूरत नहीं है, पाँच मिनट में देखिए ये जो डो है अच्छी तरह से सेट हो गया। अब इसमें से थोड़ा सा मैंने पेड़ा जैसा लेयर बना लेती हूँ और एक्स्ट्रा डो को मैंने अलग करके ढक के रख दिया। चकली के ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा लगा लिया। तो देखिए ज़्यादा बड़ा साइज़ का ये पेड़ा नहीं बनाना है, यानी बड़ा साइज़ का लेयर नहीं बनाना है। अब इसको पतला वाला रोटी जैसा लाटना है, मैं दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके का रोटी लाटना है, बहुत आसानी से लाट सकता है क्योंकि जो डो है अच्छी तरह से नीट कर लिया। इस तरीके का पतला वाला बड़ा साइज़ का रोटी लाट लिया। आप मैंने इस तरीके का जो कटर मिलता है इसी की हेल्प से मैंने इस तरीके का स्क्वायर शेप में काट लेती हूँ ताकि साइज़ का जो डिज़ाइन है परफेक्ट डिज़ाइन आ जाएगा। आप नॉर्मल कोई भी नाइफ की हेल्प से भी काट सकते हैं, ऐसा फिर पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से भी काट सकते हैं। एक्स्ट्रा जो डो है साइड का निकाल लेती हूँ, परफेक्ट ये एक रेक्टेंगल शेप में बन गया ताकि हर बिस्किट अच्छी तरह से परफेक्ट शेप आएगा। आप कोई भी शेप में बना सकते हैं, मैंने इस तरीके का बना रही हूँ ताकि बिस्किट जैसा देखने में लगेगा। तो देखिए इस तरीके का मैंने बना लिया। अब इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने एक टूथपिक की हेल्प से होल बना देती हूँ ताकि डिज़ाइन भी बढ़िया सा आएगा, अच्छी तरह से अंदर तक सीख भी जाएगा। और इसमें क्या होगा, ये फूलेगा नहीं तो भी परफेक्ट क्रिस्पी बनेगा। तो ज़रूर इस तरीके का थोड़ा थोड़ा करके होल बना लेना, देखने में तो बहुत ही बढ़िया सा लगेगा। आप चाहे तो कोई फोक की हेल्प से भी थोड़ा सा इस तरीके का होल बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके का पतला वाला लाटना है। तो एक ही प्रोसेस में मैंने पूरा ऐसे ही बना लिया। पहले एक साथ में पूरा पहले बना लेंगे तो क्या होगा, बहुत आसानी से फ्राई कर सकते हैं। आप चाहे तो एक एक बैच भी बना के फ्राई कर सकते हैं, ऐसा फिर इसी तरीका से पूरा एक बार में बना के भी फ्राई कर सकते हैं। चलिए आप इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने पहले ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था और ऑयल का जो टेम्परेचर है बहुत ही हल्का गर्म है। तो इस तरीक़ा से मैंने जितना ऑयल है उसी हिसाब से मैंने डालती हूँ। ऑयल का क्वांटिटी अगर ज़्यादा लेंगे तो एक साथ में बहुत ज़्यादा फ्राई भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इतना सारा डाल दिया, बहुत बढ़िया सा फ्राई होगा। लेकिन एक तरफ होने के बाद ही मैंने इस तरीक़े से घुमा रही हूँ, रोटेट कर रही हूँ ताकि हर तरफ अच्छी तरह से फ्राई भी होगा, कलर भी बढ़िया सा आएगा। आप चाहे तो इस बिस्किट को आटे से भी बना सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले आटे बिस्किट मैंने बनाया था, उसमें भी बहुत बढ़िया सा टेस्टी बने थे। तो देखिए कलर धीरे धीरे चेंज होते जाएगा।
थोड़ा सा क्रिस्पी बनाना तो है, गैस का हीट मीडियम करके इसको कम से कम दो मिनट तक तो फ्राई करना है, तो अभी ये परफेक्ट क्रिस्पी बनेगा, कलर भी बढ़िया सा आएगा। तो देखिए कितना क्रिस्पी बन रही है, कलर भी मस्त आ रही है, क्रिस्पी टेक्सचर परफेक्ट और टेस्टी। ये वाला बिस्किट ज़रूर एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से कलर भी आ गया। अगर आप ज़्यादा डार्क कलर पसंद करते हैं तो और थोड़ी देर तक तो इसको फ्राई कर सकते हैं, लेकिन ओवर कुक बिल्कुल ही नहीं करना है। और ज़्यादा देर तक तो इसको फ्राई करेंगे तो क्या होगा, बिस्किट कड़क हो जाएगा यानी हार्ड हो जाएगा। तो देखिए एक ही प्रोसेस में मैंने पूरा बिस्किट को फ्राई कर लेती हूँ। देखने में कितना मस्त आ रही है और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी। इस तरीके का बिस्किट कड़वा भी नहीं लगेगा, परफेक्ट टेस्ट भी आएगा, चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर मस्त देखने में लग रही है, स्टोर करके भी रख सकते हैं। हरे फ्रेश ताज़े मेथी से बना हुआ बहुत बढ़िया सा टेस्टी बिस्किट जरूर एक बार ट्राई कीजिए, तोड़ के भी दिखाते हो। तो देखिए अंदाज लग गया ना कितना क्रिस्पी बनी है, अंदर का टेक्सचर भी कितना परफेक्ट है, थोड़ा सा भी हार्ड भी नहीं है, बहुत ही crispy tasty biscuit. So friends, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे।